सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी और Micromax की तरफ से। रेडमी का नाइन आई जो आपको मिल जाएगा आठ हज़ार तीन सौ में, दूसरी तरफ है Micromax का वन बी जो आपको मिल जाएगा आठ हज़ार में। तो इन दोनों मोबाइल्स में तीन सौ का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं नाइन आई के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसके बाद दिया गया है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। इसके बाद मिल जाती है ये ब्लैक कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत अच्छी हैं। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं दी गई, ये USB to micro USB cable है। अगर टाइप सी केबल का सपोर्ट होता तो बहुत अच्छा रहता। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। फास्ट चार्जर तो इसके साथ आपको नहीं दिया गया क्योंकि कीमत काफ़ी कम है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Redmi 9i के साथ आठ हज़ार तीन सौ में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं। बस दो कमियां मुझे इसमें छोटी सी ये लगी, अगर टाइप सी केबल होती और कवर होता तो और भी बढ़िया रहता। चलिए देखते हैं अगर आप तीन सौ रुपये और कम खर्च करते हैं Micromax पे तो उसके साथ आपको आठ हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इसमें आपको सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसके बाद दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, स्क्रीन गार्ड भी मिल जाता है जिसको आप खुद से लगा सकते हैं, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। बाकी कवर इसके साथ भी नहीं दिया गया। बाकी दोस्तों फ़र्क ये है इसके साथ जो आपको डेटा केबल मिलती है ये एक टाइप सी केबल है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट आपको Micromax में दिया गया है, रेडमी के नाइन आई के अंदर नहीं मिलता। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, इसके अंदर भी आपको आउटपुट वही मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये भी सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Micromax वन बी के साथ आठ हज़ार में। दोस्तों देखा जाए तो चार्जर और डेटा केबल की जो बिल्ड क्वालिटी है वो Redmi 9i की केबल की और चार्जर की ज़्यादा बढ़िया है और इसमें ये खूबी ज़्यादा अच्छी है कि इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं। एक की बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है डेटा केबल चार्जर की, तो दूसरे के साथ आपको बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल दी गई है लेकिन टाइप सी केबल मिल जाती है। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं और कवर दोनों के साथ ही नहीं दिए गए। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पे बहुत कम देखने को मिलती है। डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी कुछ इस तरीके से ब्लू कलर आपको मिल जाता है नाइन आई का, आप देख सकते हैं थोड़ा सिंपल डिज़ाइन है ये। बाकी दूसरी तरफ Micromax के वन बी में आपको डबल कलर का शेड दिया गया है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Micromax के वन बी में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का।
इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है बैक पैनल पे। ये खूब इसके अंदर काफ़ी अच्छी है और दोस्तों इसके अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस रेट के हिसाब से अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Redmi के नाइन आई में आपको पीछे की तरफ एक कैमरा दिया गया है तेरह मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका पाँच मेगापिक्सल का। कमी इसके अंदर ये है आठ हज़ार तीन सौ में इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया। इसके अंदर मुझे काफ़ी बड़ी कमी लगी और कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। वैसे दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको और ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Redmi के नाइन आई के अंदर ही। वैसे तो दोनों मोबाइल्स रेट के हिसाब से आपको कैमरे को लेकर नॉर्मल ही मिलते हैं, लेकिन और ज़्यादा अच्छा कैमरा आपको नाइन आई के अंदर मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे कलर थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा Micromax 1b का। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है साढ़े छः इंच का। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं और दोनों के अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है, तो क्वालिटी भी आपको दोनों के अंदर एक जैसी मिल जाती है। लेकिन एक्चुअल में डिस्प्ले को लेकर कौन सा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। Redmi के नाइन आई में आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। होम स्क्रीन पे ही सारी ऐप्स दी गई हैं। माइक्रोमैक्स के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। अब दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया यूज़र इंटरफेस मिलता है माइक्रोमैक्स का, क्योंकि माइक्रोमैक्स के वन बी के अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड दिया गया है। तो एंड्रॉइड के जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो इसके अंदर आपको ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे Redmi 9i के कंपैरिजन में। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको काफ़ी क्लीन यूआई मिल जाता है, एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है माइक्रोमैक्स। दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन आपको दोनों के अंदर बिल्कुल एक जैसा मिल जाता है, नॉच वाला। एजिस बेजल्स भी आपको लगभग बराबर ही दिए गए हैं। अगर आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे डिस्प्ले की क्वालिटी और कलर्स, तो दोस्तों कलर्स तो वैसे दोनों के अंदर आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं, लेकिन ब्राइटनेस के अंदर फ़र्क है। Redmi 9i के डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो आपको और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है माइक्रोमैक्स से। तो डिस्प्ले को लेकर इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है Redmi का नाइन आई ही। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिल जाती है इस तरफ। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। माइक्रोमैक्स के अंदर आपको इस तरफ एक एक्स्ट्रा बटन भी दिया गया है जिससे आप अपना गूगल असिस्टेंट एक्सेस कर सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, माइक दिया गया है। स्पीकर Redmi के नाइन आई में आपको नीचे की तरफ दिया गया है और माइक्रोमैक्स में बैक पैनल पे मिलता है नीचे की तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। बाकी दोस्तों ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो माइक्रोमैक्स के अंदर आपको जो हेडफोन जैक मिलता है नीचे की तरफ दिया गया है और Redmi के नाइन आई में आपको ऊपर की तरफ मिल जाता है लेफ्ट साइड पर। बाकी प्लेन डिज़ाइन है दोनों का। इसके अलावा दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज भी आपको दोनों के अंदर बराबर मिल जाती है।
चौंसठ जी बी में से आपको रेडमी के नाइन आई के अंदर फ्री मेमोरी दी गई है पचास इक्यावन जी बी के आसपास, और माइक्रोमैक्स के अंदर आपको फ्री मेमोरी दी गई है तकरीबन पचपन जी बी के आसपास। तो और स्टोरेज आपको थोड़ी फ्री मिल जाती है माइक्रोमैक्स के अंदर, दो तीन जी बी इसमें आपको और ज़्यादा फ्री दी गई है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। और भी ज़्यादा अच्छा है माइक्रोमैक्स, क्योंकि और ज़्यादा अपडेट्स आपको इस मोबाइल में ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो दोनों के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी में दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो प्रोसेसर आपको मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव मिलता है रेडमी के नाइन आई के अंदर, और जी थर्टी फाइव आपको मिल जाता है मीडियाटेक का माइक्रोमैक्स के अंदर। तो दोस्तों देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स वैसे नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं, बाकी थोड़ा और ज़्यादा बेटर आपको प्रोसेसर दिया गया है माइक्रोमैक्स के वन बी के अंदर। परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है। बाकी दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर माइक्रोमैक्स पे, और इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इन दोनों में किस में ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप रेडमी का नाइन आई खरीदिएगा, डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी ज़्यादा अच्छी है। लेकिन अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप माइक्रोमैक्स का वन बी खरीदिएगा, इसके अंदर आपको डिज़ाइन ज़्यादा बेटर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कैमरा बढ़िया चाहिए तो आप रेडमी का नाइन आई खरीदिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। लेकिन अगर आपके लिए बैटरी मैटर करती है तो अच्छी बैटरी के लिए आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया बैटरीज मिल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का यूज़ इंटरफेस तो आप माइक्रोमैक्स का वन बी खरीदिएगा, इसके अंदर आपको यूज़ इंटरफेस ज़्यादा अच्छा दिया गया है। और अगर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए तो भी आप माइक्रोमैक्स लीजिएगा, इसके अंदर आपको मिल जाता है, रेडमी के नाइन आई के अंदर नहीं दिया गया। इसके अलावा अगर आपके लिए रैम और स्टोरेज मैटर करती है तो भी आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बराबर रैम और स्टोरेज दी गई है। आखिर में दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस थोड़ी सी और बेटर चाहिए, प्रोसेसर थोड़ा ज़्यादा अच्छा चाहिए तो आप माइक्रोमैक्स खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। तो बैटरी के अंदर और रैम और स्टोरेज में ये दो खूबियाँ तो दोनों के अंदर ही काफ़ी बढ़िया हैं। लेकिन इन दो चीज़ों के अलावा रेडमी के नाइन आई में दो खूबियाँ बहुत अच्छी हैं, एक तो ज़्यादा अच्छा कैमरा, दूसरा ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले। अगर आपको ये दो खूबियाँ चाहिए, अच्छी डिस्प्ले और अच्छा कैमरा, तो आप नाइन आई खरीदिएगा। माइक्रोमैक्स के वन बी के अंदर आपको चार खूबियाँ ज़्यादा अच्छी दी गई हैं। एक तो इसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है, दूसरा इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, तीसरा इसका यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया है, और चौथा इसके अंदर आपको प्रोसेसर थोड़ा बेटर दिया गया है। तो दोस्तों देखा जाए वैसे इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा खूबियाँ मिलती हैं माइक्रोमैक्स के वन बी के अंदर ही, ज़्यादा बेटर यही है। फिर भी अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ रेडमी के नाइन आई के अंदर अच्छी है तो आप ये भी ले सकते हैं। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दो खूबियाँ ज़्यादा पसंद आई नाइन आई की या फिर ज़्यादा खूबियों वाला माइक्रोमैक्स का वन बी पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।